दोस्तों, हम जयपुर में स्थित जल महल की बात कर चुके हैं। आज हम दूसरे जल महल की बात करेंगे। यह जल महल जल महलों की नगरी डीग भरतपुर में स्थित है। यह राजस्थान का सर्वश्रेष्ठ जल महल है। यहाँ का सबसे प्रसिद्ध जल महल गोपाल महल है। इसका निर्माण महाराजा बदन सिंह ने करवाया तथा पूर्ण महाराजा सूरजमल के समय में हुआ। इस तरह आज हमने बात करी दो अलग अलग जगहों पर स्थित जल महलों की। आज हम बादल महल के बारे में बात करने जा रहे हैं। यह बादल महल राजस्थान के चार अलग अलग जगहों पर स्थित है। पहला बादल महल जो कि राजस्थान का सबसे ऊंचा बादल महल है, यह जैसलमेर दुर्ग में स्थित है। इसका उपनाम ताजिया टावर है। इसका निर्माण सिलवाटो द्वारा करवाया गया और उन्होंने इस दुर्ग को महारावल बेरीसाल को भेंट कर दिया था। अगर दूसरे बादल महल की बात करें तो यह कुंभलगढ़ दुर्ग के कटारगढ़ लघु दुर्ग में बना हुआ है। इसी बादल महल में 9 मई 1540 को महाराणा प्रताप का जन्म हुआ। इस बादल महल के दो भाग हैं, एक को जनाना कक्ष या श्रृंगार कक्ष कहते हैं, दूसरा जूनी कचहरी। तीसरा बादल महल नागौर दुर्ग में बना हुआ है, इसे कलात्मक बादल महल भी कहा जाता है। चौथे और आखिरी बादल महल की बात करें तो बीकानेर के जूनागढ़ दुर्ग में बना हुआ है। यह बादल महल सोने की नक्काशी के लिए प्रसिद्ध है। रूठी रानी के प्रमुख महल। दोस्तों, रूठी रानी के महल तो आपने बहुत सुने, इन्हीं महलों की आज हम बात करें। पहला रूठी रानी का महल तारागढ़ दुर्ग की तलहटी अजमेर में स्थित है। दूसरा यशोदा देव की पट शिवालय भीलवाड़ा में, तीसरा मांडलगढ़ दुर्ग भीलवाड़ा में और चौथा जयसमंद झील के किनारे उदयपुर में स्थित है। पहला रूठी रानी का महल राजस्थान अजमेर के तारागढ़ दुर्ग की तलहटी में स्थित है। इस महल में मारवाड़ के शासक राव मालदेव की रानी उमादे रूठ कर रही थी। उमादे इस महल की रूठी रानी थी। दूसरा रूठी रानी का महल एक मंदिर है। यह मंदिर यशोदा देव का पट शिवालय था जो राजस्थान भीलवाड़ा में स्थित है। इस महल में पृथ्वीराज सिसोदिया की पत्नी ताराबाई रूठ कर रही थी, इसलिए इसे रूठी रानी का महल कहा जाता है। तीसरा एक ऐसा महल जिसमें कोई रानी रूठ कर नहीं रही, लेकिन फिर भी उसे रूठी रानी का महल कहा जाता है। यह मांडलगढ़ दुर्ग भीलवाड़ा में स्थित है। चौथा जयसमंद झील के किनारे उदयपुर में स्थित विचित्र हवा महल को भी रूठी रानी का महल कहा जाता है।
सिटी पैलेस एक जयपुर में स्थित है तथा दूसरा सिटी पैलेस झीलों की नगरी उदयपुर में बना हुआ है। सिटी पैलेस का दूसरा नाम चंद्र महल भी है। इस महल की नींव महाराणा उदय सिंह ने 1559 में पिछोला झील के किनारे रखी। सिटी पैलेस की तुलना फर्ग्यूसन ने भींडसर के महलों से की है। इस महल के प्रमुख महल इस प्रकार है: दिलखुश महल, रोई आंगन महल, मोती महल, नौचौकी महल, कृष्ण कुमारी महल। चितेरों की आवड़ी या जिसे तस्वीरारो कारखानों भी कहते हैं, यहाँ पर स्थित है। सिटी पैलेस जो कि जयपुर में स्थित है, उसकी बात हम एक अलग से वीडियो में कर चुके हैं और दूसरा जो कि उदयपुर में स्थित है उसकी बात इस वीडियो में हमने कर ली है।
राजस्थान की प्रथम हवा महल जो कि जयपुर में स्थित है से तो आप सभी परिचित हैं। क्या आपको पता है राजस्थान का दूसरा हवा महल कहाँ स्थित है? अगर आपको नहीं पता है तो इस वीडियो के एंड तक बने रहें। आज मैं आपको राजस्थान के दूसरे हवा महल के बारे में बताने जा रही हूँ। यह दूसरा हवा महल झुंझुनू में स्थित है। इस हवा महल का नाम शेखावटी का हवा महल है। इस महल को खेतड़ी का हवा महल की संज्ञा भी दी गई है। इस महल का निर्माण खेतड़ी के शासक भूपाल सिंह के द्वारा गर्मियों में विश्राम गृह के रूप में करवाया गया। शेखावटी का यह हवा महल लखनऊ की भूल भुलैया की तरह प्रतीत होता है। सज्जनगढ़ पैलेस। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं सज्जनगढ़ महल की। यह सज्जनगढ़ महल झीलों की नगरी उदयपुर राजस्थान में बना हुआ है। इस महल का निर्माण महाराणा सज्जन सिंह ने करवाया। यह उदयपुर की बाजरा पहाड़ी पर बना हुआ है। सज्जनगढ़ महल के कई उपनाम हैं। इसे उदयपुर की मुकुटमणि, मानसून महल, वाणी विलास महल के नाम से भी जाना जाता है। राजस्थान के मारवाड़ प्रदेश में स्थित महलों की आज हम बात करेंगे। उनमें से है राजस्थान में बीकानेर में स्थित जूनागढ़ दुर्ग में बने हुए महल। पहला महल है जगनिवास महल, दूसरा कर्ण महल, तीसरा अनूप महल, चौथा बादल महल। वहीं जैसलमेर दुर्ग में स्थित महलों की बात करें तो है जवाहर विलास महल, सर्वोत्तम महल और ताजिया टावर जिसे बादल महल भी कहते हैं। लालगढ़ पैलेस लाल पत्थरों से निर्मित यह महल बीकानेर में स्थित है। इसका निर्माण महाराजा गंगा सिंह ने अपने पिता लाल सिंह की स्मृति में लाल पत्थरों से करवाया था। लालगढ़ महल के सामने लाल सिंह की मूर्ति लगी हुई है। लालगढ़ पैलेस 1937 के बाद बीकानेर के राठौड़ राजवंश का निवास स्थल बना। आज हम बात करने जा रहे हैं अलवर में स्थित महलों की। उनमें से एक है सिलीसेढ़ महल। सिलीसेढ़ महल सिलीसेढ़ झील के किनारे अलवर में बना हुआ है। इस महल का निर्माण महाराजा विनय सिंह ने अपनी रानी शीला देवी के लिए करवाया था। सिलीसेढ़ महल में सेठ माता का मंदिर भी है। अलवर में स्थित द्वितीय मंदिर विजय मंदिर पैलेस है। विजयगढ़ महल विजय सागर झील में अलवर में बना हुआ है। इस महल की आकृति जहाज के समान है तथा यह महल महाराजा जय सिंह ने बनवाया था। इसके अलावा अलवर में एक हवाई बंगला भी है। हम बहुत से ऐसे महल पढ़ते हैं जिनके नाम तो एक जैसे होते हैं लेकिन वो अलग-अलग जगह पर होते हैं, इसलिए वो हमें कंफ्यूज कर जाते हैं। आज ऐसे ही कंफ्यूजिंग महलों की बात करते हैं, जैसे एक थंबा महल और दूसरा थुम्बिया महल। थंबा महल मंडोर जोधपुर में स्थित है, जबकि एक थुम्बिया महल डूंगरपुर में स्थित। थुम्बा महल का उपनाम प्रहरी मीनार है, जिसका निर्माण महाराजा अजीत सिंह द्वारा करवाया गया। वहीं एक थुम्बिया महल में भगवान शिव का तीन मंजिला मंदिर है।
दूसरे कंफ्यूजिंग महल जैसे जूना महल जो कि डूंगरपुर में स्थित है, वह जूनागढ़ दुर्ग बीकानेर में स्थित है। तीसरे कंफ्यूजिंग महलों की बात करते हैं, जग मंदिर व जग महल दोनों उदयपुर की पिछोला झील में स्थित है। एक जगनिवास मंदिर है दोस्तों, इसका नाम सिर्फ मंदिर है, यह महल ही है, जिसका निर्माण महाराणा कर्ण सिंह ने शुरू किया और यह पूर्ण महाराणा जगत सिंह फर्स्ट ने करवाया था। वहीं जगनिवास महल का निर्माण महाराणा जगत सिंह सेकंड ने करवाया था।
हम बात करेंगे अजमेर में स्थित महलों की। अजमेर में एक जहांगीरी महल है जिसका निर्माण जहांगीर द्वारा करवाया गया है। यह अजमेर के पुष्कर में है। अजमेर में दूसरा महल मान महल अजमेर में बना हुआ है, जिसका निर्माण आमेर के शासक मिर्जा राजा मान सिंह द्वारा करवाया गया है। यह भी अजमेर के पुष्कर में बना हुआ महल है। हम बात करेंगे हाड़ौती प्रदेश में स्थित महलों की। क्या आपको पता है हाड़ौती का ताजमहल तथा राजस्थान का दूसरा ताजमहल, इन नामों की संज्ञा किस महल को दी गई है? अगर नहीं पता तो आज मैं आपको बता दूं कि अमली मीणी का महल जो कि mukandra heels अभ्यारण्य कोटा में स्थित है, अबली मीणी के महल को राजस्थान का दूसरा ताजमहल और हाड़ौती का ताजमहल कहा गया है। वहीं हाड़ौती में स्थित दूसरे महल की बात करें तो यह काष्ठ का रेन बसेरा नामक महल है जो झालावाड़ में स्थित है। दोस्तों, काष्ठ का रेन बसेरा महल लकड़ी से निर्मित था जो आग में जलकर राख हो गया है।
राजस्थान के करीब करीब सभी महलों की हम बात कर चुके हैं, अतः आज हम बात करेंगे राजस्थान के अन्य महलों की। यह अन्य महल की कैटेगरी में इसलिए डाले गए हैं क्योंकि इनका इतिहास में वर्णन कम है या फिर ऐतिहासिक महत्वपूर्ण कम है। जैसे हाड़ी रानी का महल यह सलूम्बर उदयपुर में बना हुआ है। दूसरा गोल महल यह भी उदयपुर में बना हुआ है और घोला महल यह भी उदयपुर में बना हुआ है। उदय विलास महल डूंगरपुर प्रदेश में स्थित है। अभिधा महल यह कोटा में स्थित है। खातर महल यह चित्तौड़गढ़ दुर्ग में बना हुआ है। हवा बंगला अलवर में बना हुआ है। रेशमा महल सीकर में है। अकबर के मृगया महल रूपवास भरतपुर में स्थित है। औखा रानी का महल अचलगढ़ सिरोही दुर्ग में स्थित है। अगर इन अन्य महलों के बारे में जानकर आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.